से है राम कथा का प्रसंग, भरत और चरण पादुका। भरत और चरण पादुका अर्थात भक्त भरत की कहानी, भगवान राम के छोटे भाई भरत, जो श्री रामचंद्र जी से बहुत प्रेम करते हैं, उनका प्रेम बहुत बड़ा है। प्रभु के प्रति कैसा प्रेम, तो प्रेम की पराकाष्ठा का की एक आदर्श को स्थापित करते हैं। प्रेम कैसा होना चाहिए तो भरत के समान होना चाहिए। आज भरत एक ऐसे आदर्श की स्थापना करते हैं जो प्रेम करने वाले सभी को एक शिक्षा प्रदान में करते हैं। शिक्षा मिलती है कि प्रेम कैसा होना चाहिए और प्रेम कैसा होता है। अपने कर्तव्य की भावना अपने भाई के प्रति, मित्र के प्रति, स्वामी गुरु के प्रति कैसा प्रेम हो तो भरत जैसा प्रेम हो, जैसा भरत जी ने श्री राम जी से किया था। इसलिए भरत जी का जो प्रेम है वो बहुत ही प्रबल और बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी की रचना में जो अयोध्या कांड की विशेषता है, उसमें भरत चरित्र बहुत बड़ी विशेषता है कि भरत जी का चरित्र कैसा है। वैसे चौपाइयों के माध्यम से तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने बहुत विस्तार से लिखा है, लेकिन हम आज उसे संक्षेप में ही ग्रहण करेंगे, संक्षेप में ही यहां पर उसको बताएंगे। तो भरत जी का चरित्र कैसा है, कितनी बड़ी बात है भरत जी में, उनका मन कैसा है, प्रभु के प्रति समर्पण कैसा है, उनके भाव कैसे हैं। और प्रेम प्रकट भी तभी होता है जब वियोग होता है। प्रेम तभी प्रकट होता है जब वियोग होता है, विछोह होता है। जब बिछुड़ना होता है तो जाकर प्रेम, ऐसे तो पता नहीं चलता। शायद कैकेयी को भी नहीं पता था कि भरत के हृदय में राम के प्रति कितना प्रेम है, कितना समर्पण है। शायद कैकेयी को यह पता नहीं था। यदि रानी कैकेयी को यह पता होता तो वो जो करने जा कर चुकी थी, करने जा नहीं रही थी, कर चुकी थी, वो शायद कभी ना करती, कभी ना करती अगर उसे पता होता कि मेरे ऐसे करने का क्या परिणाम होगा। यद्यपि कैकेयी स्वयं कहती है मंथरा से कि वो राम से बहुत प्रेम करती है और उनके राज्याभिषेक से बहुत प्रसन्न है।
राम भी बहुत प्रेम करते हैं, परंतु मंथरा ने गोटियां जोड़नी शुरू कर दी, सीन दिखाना शुरू कर दिया कि देख, राम अगर राजगद्दी पर बैठेंगे तो तेरा कितना अधिकार चलेगा, और अगर भरत बैठेंगे तो तेरा कितना अधिकार चलेगा। सत्य है कि कैकेयी ने भरत के बारे में सोचा, एक मां अपने पुत्र के बारे में सोचती है, प्रत्येक मां सोचती है, लेकिन फिर भी कई बार वो अपने पुत्र के बारे में सोचने में, कई माता-पिता अपने बच्चों के लाड में, बच्चों के प्यार में, उनके दुलार में, लाड दुलार करने में कई माता-पिता जो हैं अपने ही बच्चों का नुकसान कर देते हैं, अपने ही बच्चों की क्षति करना शुरू कर देते हैं। वो उन्हें इतना लाड प्यार देना शुरू कर देते हैं, जैसे धृतराष्ट्र ने किया, जैसे कैकेयी भी कर रही है। लेकिन यहां पर जो बच्चा है वो दुर्योधन की तरह नहीं है, वो यहां पर विवेकी ज्ञानी भरत है, जिसका हृदय प्रभु प्रेम में डूबा हुआ है, इतना डूबा हुआ है कि जैसे अगर उसे स्वामी से दूर कर दिया जाए तो पानी से अलग हुई मछली जैसे तड़पती है, भरत वैसे ही तड़पते हैं। तो भरत की स्थिति कुछ अलग है। श्री रामचंद्र जी तो वनवास में निषाद राज को भी गंगा तट पर छोड़कर गंगा पार कर कर वन में चले जाते हैं भारद्वाज ऋषि के आश्रम में। भारद्वाज ऋषि के आश्रम में कुछ समय रुकने के बाद वो चित्रकूट चले जाते हैं और चित्रकूट में ही निवास करते हैं। भारद्वाज ऋषि के चार ब्रह्मचारी शिष्य उनका मार्गदर्शन करते हैं और गुरु की आज्ञा से उन्हें चित्रकूट स्थान बता देते हैं कि यह अच्छा स्थान है, आप यहां पर रहिए। और तब से श्री रामचंद्र जी, श्री सीता माता जी और लक्ष्मण जी ये सभी चित्रकूट में ही वास करना शुरू कर देते हैं। और इधर अयोध्या में निषाद राज की प्रतीक्षा कर रहे हैं मंत्री सुमंत्र कि हो सकता है निषाद राज परम मित्र हैं और परिवार के सदस्य तो नहीं हैं। कई बार व्यक्ति परिवार की बातें नहीं मानता तो मित्र की बातें मान लेता है। श्री रामचंद्र जी से उनका बहुत प्रेम है और राम जी का भी निषाद राज से बहुत प्रेम है। दोनों का एक दूसरे के प्रति इतना प्रेम होना, निश्चय ही निषाद राज इस बात में सफल हो जाएंगे कि वो राम जी को मनाकर ले आएंगे। तो तमसा के तट पर सुमंत्र, मंत्री सुमंत्र अभी भी प्रतीक्षा कर रहे हैं कि निषाद राज लौटेंगे तो राम जी के साथ ही लौटेंगे। निषाद राज ने भरपूर प्रयास किया। सुमंत्र मंत्री थे, अगर भगवान राम कुछ कह दे तो आज्ञा मानकर उनको मानना ही था, लेकिन निषाद राज मित्रवत व्यवहार रखते थे तो बहुत सारी बातें कह सकते थे और बहुत सारी बातें वो कह भी रहे थे, कोशिश भी कर रहे थे।
किसी तरह वो चाहते थे कि राम जी श्रृंगवेरपुर में ही, श्रृंगेरपुर में जो निषाद राज की राजधानी है श्रृंगवेरपुर, श्रृंगवेरपुर में ही अपने चौदह वर्ष बिता दे और मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं चौदह वर्षों तक श्री राम जी की सेवा करूंगा, राम सीता लक्ष्मण हमारे यहां रुकेंगे, क्या दिक्कत है। निषाद राज तो अपने जीवन को धन्य करना चाहते थे, लेकिन राम, प्रभु राम का जो अभियान था वो पूरे विश्व के लिए था, ना कि सिर्फ निषाद राज के लिए था। निषाद राज इस बात को क्या जाने, प्रभु का वन में भटकना और नीचे भूमि पर सोना वही उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा था, सहन नहीं हो रहा था। ये अलग बात है कि रामचंद्र जी के मुखारबिंद पर हमेशा प्रसन्नता की मुद्रा रहती थी। उनको देखते ही दुखी से दुखी व्यक्ति सुखी हो जाए, ऐसी उनकी स्थिति थी। तो निषाद राज को लगा नहीं कि श्री रामचंद्र जी कोई कष्ट भोग रहे हैं वन में, वो तो बड़े आनंद में हैं। नदियों में जब नदी के किनारे होते हैं तो नदी का आनंद लेते हैं, जब जंगल में वृक्षों के साथ होते हैं तो वृक्षों का आनंद लेते हैं। वो तो हमेशा आनंद में ही नजर आते हैं, कहीं नहीं लगता कि वो दुख भोग रहे हैं या कष्ट भोग रहे हैं। निषाद राज ने बहुत प्रयास किया, बहुत प्रयास किया, लेकिन नहीं हो पाया। और श्री रामचंद्र जी केवट की नाव से गंगा पार कर कर निषाद राज को वहीं रोक देते हैं। भगवान राम ने देखा कि यह भी अयोध्या का पड़ोसी है और बार बार मेरा मित्र है, तो मित्र का अधिकार समझकर बार बार मुझे दोबारा चलने के लिए अपने ही राज्य में रोकना चाहता है, तो इसीलिए मैं इसको भी अपने साथ नहीं ले जाऊंगा। और निषाद राज को आज्ञा दे दी कि निषाद राज अब आपको रुकना पड़ेगा, गंगा पार आप हमारे साथ नहीं जाएंगे। और श्री रामचंद्र जी, माता सीता और लक्ष्मण जी आगे बढ़ जाते हैं वन में। वन में जहां जाते हैं वनवासी लोग उनको देखते हैं और देखकर जो उन्हें देखता है, जैसे कि क्योंकि ऐसी प्रसन्न मुद्रा में वन के अंदर वनवास तो राम को हुआ है, लेकिन श्री रामचंद्र जी प्रसन्न होना जानते हैं, प्रसन्न होना जानते हैं। जब अयोध्या से निकले थे, जब अयोध्या से निकले थे तो राजा दशरथ ने कहा था कि हे सुमंत्र, जाकर जाकर राम को समझाओ, जाकर राम को समझाओ कि वन में बहुत कष्ट है। ऐसे कहीं पर एक मास के लिए तुम गए थे विश्वामित्र जी के साथ, वो एक अलग बात है। और विश्वामित्र जी के संग रहने से तो जहां भी जाओ वहां सम्मान मिलता है, सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन अकेले वन में इस प्रकार से भटकना बहुत कष्टकारी है।
वन में अनेकों वृक्ष, कोई रास्ता नहीं मिलता और पैदल चलना पहाड़ों पर इस तरह से चलना फिरना बहुत कष्टदायी होता है, और वो भी अपनी स्त्री के साथ। राम को समझाओ कि वन में तुम्हें बहुत कष्ट मिलेगा, तुम तो बचपन से महल में रहे हो, तो फिर ऐसा क्यों सोच रहे हो? शायद भयभीत होकर मान जाए। तो भगवान राम से जब ये बात कही गई, रामचंद्र जी ने कहा, रामचंद्र जी ने ऋषि मंत्री सुमंत से कहा कि ऐसा कैसे कह सकते हैं आप? जीवन में प्रत्येक परिस्थिति के दो पहलू होते हैं। हम जीवन में कोई भी कार्य करेंगे या कोई भी निर्णय लेंगे, डिसीजन लेंगे हम, तो उसमें थोड़ा घाटा और थोड़ा नुकसान लाभ होगा, नुकसान भी होगा और लाभ भी होगा। कुछ भी करो, अब आपको चुनना है कि आपको जो नुकसान हो रहा है वो आपको स्वीकार है कि नहीं और लाभ स्वीकार है कि नहीं। तो वन के अंदर भी लाभ है, जैसे महल में रहने का लाभ है कि हमारे लिए सुंदर सुंदर बिस्तर हैं, स्थान है, और हमारे लिए जो है बहुत ही स्वादिष्ट व्यंजन यहाँ बनते हैं, पकवान बनते हैं, पुए पूड़ियां हमें खाने को मिलते हैं और बहुत तरह की मिठाइयां मिलती हैं हमें, तरह तरह के हमें सांसारिक भोग सुख सुविधाएं मिलती हैं महल में। लेकिन ऐसी बात नहीं है, वन में भी एक बहुत ही सुख है, वन में भी बहुत अद्भुत आनंद है, वन में भी बहुत सुख है। अगर वन में ये महल के भोग नहीं है तो वन में आध्यात्मिक भोग प्राप्त होता है। ध्यान साधना करने का आनंद, समाधि में बैठने का आनंद वन और पर्वतों में जितना आता है वो महलों में कुटीरों में नहीं आता। दूसरी बात, वन की वायु जितनी स्वच्छ होती है वो यहां महलों और नगरों में उसकी वायु इतनी स्वच्छ नहीं होती। तीसरी बात, वन के अंदर ऋषि मुनियों का जो संग प्राप्त होता है और शुद्ध भोजन प्राप्त होता है, फल मिलते हैं, फलों को खाकर हम ज्यादा स्वस्थ रहते हैं क्योंकि वो प्राकृतिक भोजन है, मनुष्य का प्राकृतिक भोजन है, क्योंकि फल फ्रूट को पकाना नहीं पड़ता है, हम सीधा उसे खा सकते हैं, फल को, कंद मूल को। भगवान राम ने वन के भी लाभ गिनाने शुरू कर दिए और इतने सारे लाभ मुझे प्राप्त होने वाले हैं, मैं उनको छोड़कर इस भवन में रहूं, महल में रहूं और ना जाऊं, और सीधा पिता के वचनों से भी गिर जाऊं वो भी ठीक नहीं है। रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। मुझे तो वचनों का पालन इस प्रकार से करना ही चाहिए। इसीलिए रघुकुल के सम्मान के लिए यदि रघुकुल के राजा के द्वारा माता कैकेयी को ये वचन दिए गए थे कि तुम्हें दो वरदान दिए जाएंगे तुम्हारी इच्छा अनुसार, तो आज उन्होंने दो वरदान मांग दिए हैं। भले मेरे पिता मोहवश उनको पूरा वरदान हाँ नहीं कह रहे हैं, लेकिन मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं रघुकुल की रीत बचाए रखने के लिए इस वचन को पूर्ण करूं। और बहुत सारे लाभ। सुमंत्र ऋषि ने कहा कि राक्षस भी होते हैं, विषैले जीव जंतु होते हैं, हिंसक जीव जंतु होते हैं। श्री रामचंद्र जी ने कहा इसका अभ्यास तो हमें विश्वामित्र जी ने पहले ही करवा दिया है। राक्षसों से हम निपटेंगे, वनवासियों के जीवन भय रहित करेंगे, ऋषि मुनियों का जीवन भय रहित करेंगे। वन के अंदर बड़े बड़े आश्रम हैं ऋषि मुनियों के। अगस्त ऋषि हैं, सरभंग ऋषि हैं, सुतीक्ष्ण हैं, अत्रि हैं। इन सभी ऋषियों का आश्रम हमें मिलेगा और हम इनसे मिलेंगे, इनका सानिध्य हमें प्राप्त होगा और बहुत सारी चीजें जो कि हमें वन से मिलने वाली हैं उसका लाभ मैं क्यों छोड़ दूं। सोचने का एक तरीका है कि हम अपना दृष्टिकोण कैसा रखते हैं। जीवन में अनेकों परिस्थितियां आ सकती हैं। जीवन में कई बार व्यक्ति को यश मिलता है तो कई बार अपयश का सामना भी करना पड़ता है। जीवन में कई बार मान सम्मान तो अपमान भी देखना पड़ता है। जीवन में कई बार धन धान्य से संपन्न तो कई बार निर्धनता भी देखनी पड़ती है, गरीबी भी आ जाती है। ऐसी परिस्थितियां आती हैं, लेकिन हर परिस्थिति में लाभ और हानि होता है। आपका दृष्टिकोण कैसा है जीवन के प्रति, आप कैसी सोच रखते हैं, आप किस प्रकार की सोच रखते हैं, यह आप पर निर्भर करता है। अगर सोच सही है तो जंगल में भी मंगल हो जाता है, नहीं तो इंद्र की पुरी में भी अगर इंद्र का स्वर्ग का सुख भी मिल जाए तो वहां भी शांति ना मिले, वहां भी शांति ना मिले, वहां भी व्यक्ति अहंकार के वशीभूत हो जाए। जैसे राजा नहुष हो गए और नहुष को फिर श्राप भी प्राप्त हो गया, तो गद्दी भी छूट गई फिर इंद्र की। तो इस प्रकार से हमारी सोच क्या है, हाउ वी थिंक, हमारा, हमारी सोच क्या है और हमारी सोच में दृढ़ता कितनी है, दृढ़ता कितनी है, कितनी विगरस थॉट प्रोसेस है, कन्विक्शन है। तो जब बहुत स्ट्रांग हमारे डिटर्मिनेशन बहुत स्ट्रांग होगा, हमारी सोच, हमारी जो सोच है वो बहुत दृढ़ होगी, तो क्या कष्ट, वैसे भी शरीर नश्वर है और वैसे भी शरीर मिथ्या है, हम तो सूक्ष्म हैं ही, हम तो आत्मा है ही। ऐसे विचार करके राम जी को भला क्या कष्ट मिलने वाला था। यद्यपि वो एक नर लीला कर रहे हैं, प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा देते हैं, सांसारिक सुख तो राम के जीवन में भी नहीं था। और प्रभु राम जाने के लिए तैयार हैं, निकल पड़े हैं, लेकिन इस भाव को हर व्यक्ति नहीं समझता। उधर सुमंत्र को जब पता चलता है मंत्री सुमंत्र के निषाद राज के साथ भी वापस नहीं लौटे, तो मतलब अब नहीं लौटेंगे। और सुमंत्र, मंत्री सुमंत्र रोते हुए, विलाप करते हुए अयोध्या नगरी में प्रवेश कर जाते हैं। अयोध्या नगरी में प्रवेश कर कर राजा दशरथ, जो पहले से ही बहुत ही दुर्दशा में है, लेटे हुए हैं तो उठ ही नहीं पा रहे हैं। चार लोग उन्हें पकड़कर उनके बिस्तर पर लिटाते हैं, कैकेयी के कक्ष से बाहर निकालते हैं, जैसे कि शरीर के अंग सुन्न पड़ रहे हों, ऐसी स्थिति में आ गए हैं। सहन नहीं हो रहा है कि जिस पुत्र का आज राज्याभिषेक करना है उसे वनवास हो गया, जिस पुत्र का आज राज्याभिषेक करना है उसे वनवास हो गया। अभी अभी तो इनका विवाह हुआ था, अभी तो कुछ समय सांसारिक सुखों को भोगने का समय था, लेकिन इस समय ऐसा वनवास, ऐसा कठोर जीवन, ऐसा दुखमय जीवन पुत्र को भोगना पड़ रहा है। पुत्र के साथ घोर अन्याय हो रहा है और कहीं ना कहीं इस अन्याय का कारण मैं ही हूं। राजा दशरथ इस प्रकार से विचार कर कर बहुत दुखी हैं। उधर सुमंत्र जब वहां पहुंचते हैं, सारी सूचना दूसरे मंत्रियों को, रानियों को पहुंचाते हैं और राजा दशरथ को बताते हैं। जब राम नहीं आते हैं, राजा दशरथ से ये वियोग बर्दाश्त नहीं होता, सहन नहीं होता कि ये कैसा कलंक मेरे ऊपर आ जाएगा, क्या लोग कहेंगे, कैसे मैं बड़े-बड़े दूसरे राजाओं के प्रश्नों का उत्तर दूंगा। राजा जनक आएंगे जिन्होंने अपनी पुत्रियों का विवाह मेरे पुत्रों से किया है, और जब वो आकर मुझसे प्रश्न करेंगे कि आपके राज्य में ये सब कैसी राजनीति चल रही है, मैं क्या उत्तर दूंगा। अनेकों प्रश्न दशरथ के मन में हैं, अनेकों प्रश्न दशरथ के मन में हैं, और दशरथ उन सभी परिस्थितियों का सामना करने योग्य अपने आप को नहीं पाते। और श्री रामचंद्र जी का जाना ही सबसे दुखद घटना है। जिस पुत्र का राज्याभिषेक आज होना था उसी को वन भेजना पड़ा, वही वन चला गया। इस प्रकार से दशरथ राम राम करते करते ही अपने समय को बिताना शुरू कर देते हैं। बस राम को ही देखने के लिए उनकी आंखें तरस जाती हैं और उनके प्राण जो हैं शरीर का त्याग कर देते हैं। राजा दशरथ दिवंगत हो जाते हैं, देह त्याग देते हैं इसी वियोग में, इसी विछोह में कि उनके पुत्र राम कहाँ चले गए।
राम जी कहां चले गए? सारा माहौल दुखमय हो जाता है, रानियां विधवा हो जाती हैं, राजा दशरथ की मृत्यु हो जाती है। और फिर उस समय अपने ननिहाल में रह रहे भरत और शत्रुघ्न को बार बार अनेकों स्वप्न आते हैं, अपशकुन मिलते हैं और फिर सूचना भी आ जाती है कि शीघ्र अयोध्या वापस लौट आइए। और उस समय दोनों भाई अयोध्या आ जाते हैं। लेकिन जब अयोध्या आते हैं तो पिता की मृत्यु हो चुकी है, पिता का अंतिम संस्कार होने वाला है, भाई के माध्यम से होता है, भरत जी के माध्यम से, परंतु बहुत दुखी। इसका कारण कौन है? क्या ऐसी घटना घटी कि पिताजी की ऐसी दुर्दशा हो गई? अपनी माता के बारे में सुना, माता ने इस प्रकार से कर दिया, दो वरदान मांग लिए, अपनी मां को बहुत भला बुरा कहा। भरत कहने लगे कि मेरा तो कलंक है कि मैं तेरी कोख से पैदा हुआ हूं। मैंने सुना था कि माता कभी कुमाता नहीं हो सकती, लेकिन है कैकेयी तो कुमाता ही है मेरे लिए। और एक बार नहीं, रामचरितमानस के कई चौपाइयों में, अयोध्या कांड में भरत अपनी माता का जब भी जिक्र करते हैं तो उसे कुमाता बोलते हैं। भगवान राम के पास जाते तो भी कहते कि अगर मेरी माता कुमाता ना हुई होती तो शायद आज कुछ और ही दृश्य होता। भगवान राम से कहते कि आप अयोध्या की राजगद्दी पर बैठते और मैं आपके चरणों में बैठता और आपकी चरणों में बैठकर जितना सुख का अनुभव करता शायद वो कभी भी नहीं कर पाता, लेकिन मेरी माता कुमाता हो गई, इसीलिए आज ऐसी दिन भी देखने पड़ रहे हैं। तो बार बार भरत अपनी माता को कुमाता कहते। शत्रुघ्न को पता चलता है कि ये सारा कैकेयी ने नहीं किया है, मंथरा ने किया है। तो शत्रुघ्न जाकर मंथरा को उचित दंड देते हैं, उसे दंडित करते हैं और दंडित कर कर उसे महल से निकालते हैं, लेकिन फिर भी नारी समझकर, अबला समझकर उसे जाने से रोक लेते हैं कि बेचारी कहां जाएगी, लेकिन फिर भी मंथरा को दंड अवश्य मिलता है। इस प्रकार से व्याकुल भरत, पिता की ऐसी मृत्यु हो गई, अब राज्य अभिषेक होना है, अब तो कैकेयी समझ गई कि क्या क्या गलतियां हो गई मुझसे, लेकिन अब क्या, अब पछतात होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अब तो राम निकल चुके हैं, गंगा पार करके सघन वन में निकल चुके हैं, भारद्वाज मुनि के आश्रम और भारद्वाज मुनि के आश्रम से चित्रकूट पहुंच चुके हैं। अब भला अब क्या होगा, अब कैसे मैं राम को वापस ले आऊं, भरत विचार करने लग जाते हैं। बहुत रोते हैं, बहुत विलाप करते हैं, बार बार अपने आप को, अपने जीवन को कोसते हैं कि ये कलंक क्या मेरे ऊपर ही लग, लगना था, मैं क्यों नहीं मर जाता, मुझे तो आत्महत्या कर लेना चाहिए। ऐसा कलंक मेरे ऊपर लगा है कि मेरी माता ने मुझे राजा बनाने के लिए कैसी कैसी बात कर दी और ये बात अब फैल चुकी है।
सारा समाज मुझे किस दृष्टि से देखेगा? इस आर्यावर्त के ऋषि मुनि ऋषि मुनि, गुरु वशिष्ठ, विश्वामित्र, अगस्त्य और राजा जनक, जिनकी, जिन्होंने अपनी चार पुत्रियों का विवाह हमारे घर में किया है, हम सबकी पत्नियां उनकी ही पुत्रियां हैं, वो मुझे किस दृष्टि से देखेंगे? क्या मेरी माता ने यह सब नहीं सोचा? कैसे वो किसी कलंक को लेकर राजमुकुट धारण कर सकती है? मैं क्या इतना गिर सकता हूं? और क्या मेरी माता इतनी गिर सकती है? बार बार माता के ऊपर रोष और स्वयं के ऊपर रोष आता है। भरत का मन करता है कि खंजर ले और अपने सीने में डाल ले, अपने प्राणों को तोड़ दे। भरत बार बार अपने आप को कोसते हैं, चिल्लाते हैं, रोते हैं, कहते हैं कि मैं कितना पापी हूं, पिताश्री ने तो प्राण ही त्याग दिए, मेरे प्राण क्यों नहीं निकल जाते, मैं क्यों नहीं मर जाता? कैसे भी शत्रुघ्न और रानियां मिलकर उनको संभालती हैं कि नहीं भरत, चाहे जो भी हो, अब तुम तुम्ही को सब संभालना है, तुम्ही को सब देखना है। राम भी गए, लक्ष्मण भी गए, अब तुम भी अगर ऐसा कुछ निर्णय ले लोगे, तुम भी अपना देह त्याग कर दोगे तो नहीं होगा। भरत तो जीना ही नहीं चाहते हैं, जैसे किसी मछली को पानी से निकालकर रख दिया गया हो और वो कैसे छटपटाती है, कैसे तड़पड़ाती है। भरत की कुछ ऐसी ही स्थिति है। भरत बार बार कहते हैं कि मैं कितना बड़ा पापी हूं कि मेरे प्राण मेरा देह क्यों नहीं छोड़ रहे। पिताश्री जीवित नहीं रह पाए जिस घटना से, उस घटना को सुनकर मैं जीवित क्यों हूं? मेरा तो जीवन ही कलंक है, मैं तो कलंकी हूं, मैं तो लोभी हूं, लालची हूं, राजसत्ता का लालची हूं, मुझे दंड मिलना चाहिए, मुझे मृत्यु दंड मिलना चाहिए। क्यों ना मुझे लक्ष्मण आकर मार देता, क्यों ना प्रभु मुझे दंड देते। क्या कोई नहीं बचा जो मुझे दंडित करे, मुझे दंडित करे और मेरी इस कुमाता को दंडित करे, जिसके कारण ये सारी घटनाएं घट गई हैं। भरत अपने लिए मृत्यु को चुनते हैं कि मृत्यु से बढ़कर दूसरा कोई मार्ग नहीं है, मेरे लिए तो मर जाना ही अच्छा है। भाग्यशाली है पिता जिनको मृत्यु आ गई, लेकिन मुझ पापी को देखो, मुझ पापी को देखो कि मुझे मृत्यु नहीं आ रही है, मुझे मृत्यु नहीं आ रही है। भरत का हृदय मछली की तरह तड़प रहा है, बिलख रहा है, रहा नहीं जा रहा है। अगर रोका ना जाए तो पता नहीं क्या कर ले। ऐसी स्थिति में भरत ऐसी मनोदशा में है। रानियां बहुत समझाती हैं, रानियां बहुत समझाती हैं। भरत को अचानक से एक विचार आता है। मंत्री सुमंत्र से पूछते हैं कि बताइए प्रभु किस दिशा में गए हैं, प्रभु श्री राम जी लक्ष्मण जी किस दिशा में गए हैं। सारी बात बता देते हैं कि गंगा पार कर कर वन में गए हैं और उधर भारद्वाज मुनि का आश्रम है, तो हो सकता है कि वहां भी गए हों, तो वहां तक तो हम जा सकते हैं।
वहां तक हम पता करते हुए जा सकते हैं। भरत को एक आश आती है कि अगर हमने प्रभु को ढूंढ लिया वन में तो मैं उन्हें कैसे भी मना कर ले आऊंगा, किसी भी तरह मना कर ले आऊंगा और राज्याभिषेक होगा, वो राजा बनेंगे और उनके चरणों में बैठकर उनका सेवक बनकर जो आनंद और जो सुख की प्राप्ति होगी शायद वो स्वर्ग के सुख से भी ना हो। ऐसा विचार लेकर भरत चल पड़ते हैं, नंगे पाव ही निकल पड़ते हैं, ना अस्त्र लेते हैं ना शस्त्र, चल पड़ते हैं। लेकिन मंत्री सुमंत्र शत्रुघ्न संभालते हैं कि नहीं, अकेले नहीं। भरत तो अकेले ही निकल पड़ते हैं कि मैं जाऊंगा मनाऊंगा, लेकिन पीछे पीछे अयोध्या की जनता चल पड़ती है, तीनों रानियां चल पड़ती हैं, भाई शत्रुघ्न चल पड़ते हैं, मंत्री सुमंत्र चल पड़ते हैं, गुरु वशिष्ठ चल पड़ते हैं। जब सूचना मिलती है राजा जनक को तो राजा जनक भी उधर से आ जाते हैं। और इस तरह से कई ऋषि मुनि और कई लोग फिर रास्ते में कहते हैं कि जैसे निषाद राज के राज्य में प्रवेश करते हैं, श्रृंगवेरपुर में जैसे ही भरत का प्रवेश होता है और बहुत भारी लोग आ रहे हैं, तो उस समय निषाद राज के गुप्तचर जाकर निषाद राज से कहते हैं कि हे राजन, लगता है कि भरत भारी सेना लाकर लेकर आ रहा है और वन में जाकर श्री राम जी का वध करेगा। भारी संख्या में अयोध्या से लोग आ रहे हैं, रथ आ रहे हैं, रथों के उसमें कई लोग हैं और भरत भी आ रहे हैं, लेकिन भरत तो पैदल ही चल पड़े हैं, नंगे पैर ही चल पड़े हैं। और निषाद राज की सीमा में जैसे ही भरत प्रवेश करते हैं, निषाद राज के चरणों में गिर जाते हैं कि हे प्रभु, हे निषाद राज, हे निषाद राज गु, आप तो मुझसे भी श्रेष्ठ हैं, आपको प्रभु का स्पर्श प्राप्त हुआ, वो आपके साथ रुके, आपके राज्य में रुके, आपने उनका सत्कार किया, सेवा किया। जब भरत के अश्रुधारा नेत्रों से बहते हुए अश्रुधारा को निषाद राज देखते हैं, समझ जाते हैं कि भरत वध करने नहीं निकले हैं, कोई युद्ध करने नहीं निकले हैं राम से, वो तो बस राम के चरणों में लौटने के लिए निकले हैं, उनके चरण रज को प्राप्त करने के लिए निकले हैं, उनकी कृपा में निकले हैं। निषाद राज सब समझ गए और वो जानते थे कि दोनों भाइयों में कैसा प्रेम है, कैसा प्रेम है। निषाद राज ने कहा कि मैं भी आपके संग चलूंगा और निषाद राज भी उस समय भरत के साथ चल पड़े। निषाद राज के मिलते ही भरत जी को थोड़ी सी, जैसे कि संतावना जैसे होता है तिनके का सहारा मिल जाना, एक सहारा मिल गया, कोई तो मेरी अगुवाई करेगा, क्योंकि अयोध्या में किसी व्यक्ति पर तो विश्वास नहीं है, सब कलंकित हैं, पूरी अयोध्या ही कलंकित हो चुकी है, ऐसी घटना घट चुकी है। अयोध्या ने कैसे स्वीकार कर लिया कि राम राजा नहीं बनेंगे? अयोध्या की जनता ने, अयोध्या की मंत्री मंत्रियों ने ये कैसे स्वीकार कर लिया कि राम राजा नहीं बनेंगे? अगर मेरी माता ने कहा था तो मेरी माता को तुरंत महल से निकाल क्यों नहीं दिया? उस मंथरा को क्यों नहीं निकाल दिया?
बहुत तरह की बातें, लेकिन निषाद राज तो अयोध्या के वासी नहीं थे। निषाद राज तो अयोध्या के पड़ोसी थे और मित्र थे, तो इसीलिए निषाद राज के मिलते ही भरत को बहुत ही संतावना प्राप्त होती है, थोड़ी राहत मिलती है उनके हृदय को। एक प्रभु भक्त से मिलते हैं और निषाद राज के संग मिलकर चल पड़ते हैं। चल पड़ते हैं निषाद और भरत, साथ में शत्रुघ्न, अयोध्या की कुछ जनता, कुछ सैनिक सेना की टुकड़ी, मंत्रीगण, तीनों माताएं, ऋषि मुनि वशिष्ठ आदि ऋषि और राजा जनक भी उधर से आ जाते हैं और चल पड़ते हैं भारद्वाज मुनि के आश्रम में जाकर कुछ समय तक रुकते हैं और रुककर वहां से भारद्वाज ऋषि से यही प्रार्थना करते हैं कि आप कैसे भी मुझे प्रभु के चरणों से जोड़ दीजिए, मुझे ना अर्थ चाहिए, ना धर्म चाहिए, ना मोक्ष चाहिए, ना काम चाहिए, मुझे तो चरणों की सेवा चाहिए और मैं उसी के लिए तड़प रहा हूं, मुझे प्रभु का पता बता दीजिए। और भारद्वाज मुनि चित्रकूट का मार्ग दिखला देते हैं और सब मिलकर चित्रकूट पहुंचते हैं। लेकिन जब चित्रकूट पहुंचते हैं, भारी संख्या में लोग आ रहे हैं। इतने में एक वनवासी आकर लक्ष्मण जी को सूचना देता है कि भरत आ रहे हैं, लेकिन क्यों आ रहे हैं? अयोध्या से भरत आए हैं और बहुत सारे लोग उनके साथ आए हैं, तो लक्ष्मण जी को लगता है युद्ध करने आया है। लक्ष्मण जी अपना धनुष बाण संभाल कर वृक्ष पर बैठ जाते हैं कि यहीं से पहले मुझसे लड़ना पड़ेगा, आज तो इस भरत को मैं खत्म करके ही रहूंगा। इस लालची ने किस प्रकार से षड्यंत्र किया राजा बनने के लिए, लक्ष्मण भी सोचे जा रहे हैं और धनुष बाण लेकर प्रभु राम को बताते हैं कि अब नहीं। रामचंद्र जी ने कहा कि अरे तुम नहीं जानते, मैं जानता हूं भरत को। लक्ष्मण जी ने कहा कि मैं भी बचपन से जानता हूं, मुझे भी विश्वास नहीं है, लेकिन जो घटना घट चुकी है उसे कैसे नकार सकता हूं कि उसकी माता कैकेयी ने हमारे साथ क्या किया, चौदह वर्षों का वनवास दिला दिया अपने बेटे को राजा बनाने के लिए, जरूर युद्ध करने आया है, अपनी राजगद्दी को सुरक्षित करने के लिए हमारा वध करने आया होगा। और देखना, हो सकता है कि ये बाद में भाई शत्रुघ्न का भी वध कर देगा। लक्ष्मण जी ऐसी बहुत सारी बातें उनके मन में आती हैं। युद्ध लड़ने के लिए वो आतुर हैं कि भरत को मैं पहला स्वागत अपने बाणों से करूंगा, ऐसा करके। लेकिन भगवान राम रोक देते हैं। भरत जैसे श्री रामचंद्र जी को देखते हैं, दौड़ते हुए आते हैं और चरणों में लौट जाते हैं। और जैसी चरणों में लौटते हैं, लक्ष्मण जी शत्रुघ्न जी को गले लगा लेते हैं, भरत जी को गले लगाते हैं, सब मिलते हैं, प्रेम से मिलते हैं। और फिर सब बैठकर विचार विमर्श करने लग जाते हैं कि हे राम, कैसे भी राम जी को ले चला जाए, कैसे भी राम जी को ले चला जाए। भरत जी का मन ले जाने का है। भरत राम, भगवान राम बहुत तरीके से समझाते हैं कि नहीं, कई तर्क दिए जाते हैं कि मान लो कि चौदह दिन बीत गए तो चौदह वर्ष हो गए, चौदह महीने रह लो, इतना ही है तो चौदह महीने रह लो। भरत जी कहते हैं कि प्रभु अगर वचनों की, पिता के वचनों की बात है तो वचन तो मैं भी पूरा कर सकता हूं, मैं चौदह वर्ष रह जाता हूं, आप जाकर राजगद्दी पर बैठिए और अयोध्या का शासन संभालिए। भगवान राम कहते हैं कि नहीं, यह तो मेरे लिए है, माता कैकेयी ने यह वरदान मेरे लिए मांगा था, अब मेरे लिए है। माता कैकेयी भी प्रार्थना करती हैं, लेकिन तब भी कहा कि मां अब तो यह जग जाहिर है कि ये वचन है, अगर आप मुझे ले जाएंगी दोबारा तो समाज क्या बोलेगा कि देखो इसने वनवासी बनने का ढोंग मात्र किया था, मोह माया में आकर फिर से राजगद्दी के मोह में आकर चला गया, तो इसीलिए मैं ऐसा कलंक अपने ऊपर नहीं ले सकता। इसलिए हे माता, आप तनिक भी अपने ऊपर क्रोध ना करें, तनिक भी अपने आप को भाग्यहीन ना समझे। जो हुआ है सब अच्छा ही हुआ है और वन में मेरी आवश्यकता है। इतने दिनों में मैंने ये देख लिया है कि वन के अंदर विचरने वाले अनेकों राक्षस हैं और वन में अनेकों ज्ञान है। वास्तव में आज जो बड़े बड़े नगर बसे हैं वो वन के ज्ञान से ही बसे हैं, वनवासियों के ज्ञान से ही बसे हैं। वन पे ही अनुसंधान होता है। वन में जैसे जैसे औषधि पाई जाती हैं वो नगरों में नहीं पाई जा सकती, और जितना शुद्ध वातावरण और फल कंद मूल मिलते हैं खाने के लिए वो नगरों में नहीं मिलते हैं। तो वन के अंदर बहुत ज्ञान छुपा हुआ है। इसलिए अब तो मैं इन सब विषयों का भी थोड़ा लालची हूं, ज्ञान का भी तो मैं वन में रहना ही ज्यादा पसंद करूंगा, और अगर जाता हूं तो भी अपने आप को समाज के सामने दोषी पाता हूं कि मोह माया में आकर मैं फिर से चला गया, लेकिन अब नहीं, अब तो मैं वन में ही रहूंगा। और चौदह वर्ष के वनवास का प्रण लेकर श्री रामचंद्र जी वन में ही रहने का निर्णय लेते हैं। भाई भरत रोकर धोकर बहुत मनाने का प्रयास करते हैं, बहुत तरीके से मनाने का प्रयास करते हैं, लेकिन श्री रामचंद्र जी अनेक तर्कों से, धर्म के माध्यम से, शास्त्र माध्यम से, यहां तक कि जब गुरु वशिष्ठ, राजा जनक जैसे महान ब्रह्मज्ञानी लोग जब भगवान राम को कहने पर भरत जी बार बार रोकर कहते हैं राजा जनक से कि आप आप समझाइए, आप बताइए, गुरु वशिष्ठ से कि आप बताइए। अब जैसे ही जनक और वशिष्ठ भगवान राम को समझाते हैं तो शास्त्रों का उदाहरण लेकर, शास्त्रों का उदाहरण लेकर श्री रामचंद्र जी वशिष्ठ जी को भी उत्तर देते हैं और राजा जनक को भी उत्तर देते हैं। और जब उत्तर देते हैं तो शास्त्र प्रमाण को देने के कारण जनक भी चुप हो जाते हैं और वशिष्ठ भी शांत हो जाते हैं कि ठीक है राम, जैसी तुम्हारी इच्छा, जैसी तुम्हारी इच्छा। राजा जनक अपनी पुत्री सीता को वरदान देते हैं, आशीर्वाद देते हैं कि तुम्हारी ये तपस्या अवश्य पूर्ण होगी और इसका बहुत महान फल फल प्राप्त होगा।
इस प्रकार से वशिष्ठ जी भी बाद में कुछ नहीं किए, राजा जनक भी कुछ नहीं। अब भरत का मन फिर भी उचाट है, भरत कहीं ना कहीं संतुष्ट नजर नहीं आ रहे हैं। और जब संतुष्ट नजर नहीं आ रहे हैं, नंगे पैर दौड़कर आए थे, लेकिन भगवान राम खड़ाऊ पहनकर चल रहे थे। और उस समय भगवान राम ने कहा कि भरत, अगर तुम्हारा मन नहीं मान रहा है तो ऐसा करो कि मेरी चरण पादुका ले जाओ, ये खड़ाऊ तुम लेते जाओ, ये खड़ाऊ ले जाओ। और जैसी चरण पादुका की बात सुनी, भरत के नेत्रों में चमक आ गई। भरत ने कहा कि प्रभु दे दीजिए, मैं कभी राज सिंहासन पर नहीं बैठ पाऊंगा, क्योंकि जब भी मैं बैठूंगा तो मैं अपने आप को कलंकित महसूस करूंगा, ग्लानि से भर जाऊंगा। अपनी चरण पादुका दे दीजिए और मैं राज सिंहासन पर रख दूंगा, रख दूंगा। इतने में किसी ने तर्क दे दिया, किसी ने कह दिया क्या चरण पादुका को राजगद्दी पर बिठाने से राम बैठ जाएंगे वहां पर? भरत ने कहा कि हां, अगर प्रभु की चरण पादुका मैं सिंहासन पर रख दूंगा तो निश्चय ही प्रभु वहां पर मुझे विराजमान नजर आएंगे। प्रभु की ये दो चरण पादुका मुझे ऐसा लगेगा कि जैसे एक सीता जी हैं और एक राम जी हैं। मैं दोनों का दर्शन इन चरण पादुका में कर लूंगा और सिंहासन पर दोनों को बैठा हुआ देख दोनों को प्रणाम कर लूंगा, नमन कर लूंगा। भरत इस प्रकार से कर देते हैं तो कि तर्क देता कि अगर ऐसी बात है प्रभु, अगर आपकी चरण पादुका दे देने से और सिंहासन पर रख देने से आप वहां विराजमान हो जाएंगे तो क्यों ना इस चरण पादुका को आप चौदह वर्षों के लिए वन में छोड़ दीजिए और आप अयोध्या चलिए। चरण पादुका को वन में छोड़ दीजिए और आप अयोध्या चलिए। चरण पादुका जब आपकी ही छवि है तो चरण पादुका वन में चौदह वर्ष बिता लेंगे। चौदह वर्ष बाद हम इस चरण पादुका को भी ले आएंगे और आप अयोध्या में चलिए, राजगद्दी पर बैठिए। तो भगवान राम ने कहा कि इसमें समस्या यह है कि अगर मैं चरण पादुका वन में छोड़ देता हूं तो वन में पड़े हुए चरण पादुका में वनवासियों को मेरा दर्शन नहीं हो पाएगा, मेरा दर्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि मेरी चरण पादुका में मुझे देखने की जो दृष्टि है, मेरी चरण पादुका में मेरे दर्शन करने की जो दृष्टि है वो मात्र भरत के पास है, वो मात्र भरत के पास है। अगर भरत के पास रहेगी तो भरत तो दर्शन इन चरण पादुका में मेरा कर लेगा, लेकिन वन में अगर चरण पादुका छोड़ दी तो फिर वनवासी तो मेरा दर्शन इसमें नहीं कर पाएंगे, उनके पास वो दृष्टि नहीं है।
ऐसी दृष्टि भरत के पास ही है, इसलिए भरत को ही चरण पादुका ले जानी पड़ेगी और मैं वनवास में रहूंगा, वनवासियों से मिलूंगा, ऋषि मुनियों से मिलूंगा। और भगवान श्री रामचंद्र जी वन के अंदर गांव-गांव कई जगहों पर वनवासी लोगों के साथ रहते हैं, उन्हीं की तरह जीवन यापन करते हैं। तो कुछ समय ऋषि मुनियों के साथ बिताते हैं और इसी प्रकार से अनेकों प्रसंग आते हैं। वनवासियों के बीच में जब जाते हैं तो वनवासी कभी सीता जी से पूछते हैं कि ये कौन है, तुम किनके साथ भ्रमण कर रही हो, इतनी सुंदर होकर वनवासी वेश धारण क्यों करती हो, तुम लगती तो कोई राजकुमारी हो, लेकिन वेश तुम्हारा वनवासी है। सीता जी से राम जी से मिलते हैं, वन में रहने वाले लोगों की संस्कृति और उनके भाषा और उनकी बातों को सीखने समझने का मौका मिलता है। उनके जैसा खान पान, चौदह वर्ष एक जीवन होता है, चौदह वर्ष कोई छोटी मोटी चीज नहीं होती है। तो सीता जी हर वनवासी चीजों को सीखती हैं, जानती हैं, समझती हैं और इसी प्रकार से वन में बीतता है। और भरत जी वापस लौट जाते हैं चरण पादुका लेकर। तो चरण पादुका में देखने की दृष्टि भरत की थी और सबकी नहीं थी। और चित्रकूट में वहां रहते हुए भगवान राम विचार करते हैं कि जो अयोध्यावासी हैं वो इस स्थान को जान चुके, हम यहां पे रहते हैं, वो इस स्थान को जान चुके हैं, इसलिए हमेशा यहां पर रहना हमारे लिए ठीक नहीं है, हमें जो है आगे बढ़ना चाहिए। और भगवान राम अगस्त मुनि के आश्रम की ओर, पंचवटी की ओर अपने कदम आगे बढ़ा देते हैं, चित्रकूट को छोड़ देते हैं, त्याग देते हैं, क्योंकि अयोध्यावासी वहां बार बार आएंगे, सारे लोग उसका आस्था वो जान चुके हैं कि भाई मैं यहां पर हूं, तो कई लोग मिलते हुए मिलने के लिए आते रहेंगे, थोड़ा ठीक नहीं होगा, हमारे वनवासी जीवन में व्यवधान होगा। रामचंद्र जी ने सोचा कि हमारे वनवासी जीवन में व्यवधान होगा, ये अयोध्यावासी या मिथिलावासी वो भी जान चुके हैं अब कि हम कहां पर हैं, तो हमसे मिलने के लिए बार बार आएंगे, तो थोड़ा सा व्यवधान होगा हमारे वनवासी जीवन में, हमारी तपस्या में, हमारी साधना में। तो भगवान राम पूरी तरह से वनवासी की तरह जी, जीने का आनंद उठाना चाहते हैं, भले वो किसी के लिए कष्टकारी लग रहे हो, लेकिन राम तो हमेशा प्रसन्न रहने वाले हैं, अनंत शयनम है, प्रसन्न वदनम है। तो जो प्रसन्न वदनम है तो हमेशा प्रसन्न रहते हैं, तो भला उन्हें कौन सा दुख व्यापेगा। फिर भी नरलीला करते हुए वो संपूर्ण मनुष्य को, मानव जाति को प्रेरणा दे रहे हैं कि दुखों से घबराओ मत, दुखों से घबराओ मत, कष्टों से भागो मत। हर समय तुम्हारा, हर परिस्थिति का एक सकारात्मक पक्ष होता है, उस सकारात्मक पक्ष का लाभ उठाइए। हर परिस्थिति का एक सकारात्मक पक्ष होता है, जीवन में कोई भी परिस्थिति बने उसका एक सकारात्मक पक्ष होता है, उस परिस्थिति का लाभ उठाइए, उसका आनंद उठाइए। ठीक है, तो हमें इस प्रकार से विचार करना है और विचार कर कर इन विषयों को समझकर ये राम कथा, ये रामचरितमानस के प्रसंग हैं। आगे अभी प्रसंग हैं।
क्या होता है अगस्त मुनि के आश्रम में, पंचवटी में शूर्पणखा का प्रसंग है, देवी सीता के हरण का प्रसंग है, तो किस प्रकार से ये चीजें घटती हैं, घटनाएं घटती हैं और गोस्वामी तुलसीदास जी कैसा वर्णन करते हैं, उसकी भी हम चर्चा करेंगे। मुख्य रूप से आज सकारात्मक दृष्टिकोण हमें जीवन में रखना चाहिए। भगवान राम की लीला चरित्र चरित्र से हमें यही समझने को मिलता है कि अगर वन में रहने की भी आपदा या विपदा जीवन में आ जाए तो सकारात्मक बने रहो। वहां भी बहुत सारी सकारात्मक परिस्थितियां बनी रहती हैं और दुख भी आए, अपने कर्म खराब ना करो, फिर भी पुण्य कर्मी बने रहो, शुभ कर्मी बने रहो, शुभ कर्मों को ही करते रहो। जीवन में दुख आए तो भी शुभ कर्मों को ही करो, अच्छे कर्मों को ही करो। कितनी भी विपदा और कितना भी दुख आ जाए तो हमें इस प्रकार से समझना चाहिए और विचार करना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से अगर हम समझते हैं, चलते हैं, तो हम अपना जीवन बेहतर कर पाएंगे और अपने जीवन को एक पॉजिटिव डायरेक्शन में ले जा पाएंगे, सकारात्मक रूप से आगे बढ़ा पाएंगे। तो विपत्तियों का सामना करना और उनमें भी सकारात्मक, देखिए सुखी माहौल में जब चारों तरफ पॉजिटिव पॉजिटिव घटनाएं घट रही हैं, आपके जीवन में चारों तरफ सकारात्मक घटनाएं घट रही हैं और उन सकारात्मक घटनाओं में आप सकारात्मक बने हुए हैं, बहुत आसान काम है। और उपदेश देना भी आसान काम है, पर उपदेश कुशल बहुतेरे। ठीक है, आपके जीवन में सब कुछ अच्छा हो रहा है तो उस समय में पॉजिटिव बने रहना, उस समय आपका कॉन्फिडेंस बना रहना एक अलग बात है। लेकिन जब जीवन में आपको अपमान मिले, अपयश मिले, विपत्ति आ जाए जीवन में, धन हानि हो जाए, वन में वनवास जैसा जीवन हो जाए, दरिद्रता हो जाए, और उस परिस्थिति में भी आप शुभ कर्मा बने रहें, उस परिस्थिति में भी आप सकारात्मक बने रहें, तभी आपके अंदर सकारात्मक वृत्ति मानी जाएगी, तभी आपका दृढ़ संकल्प माना जाएगा, डिटर्मिनेशन माना जाएगा। नहीं तो सब कुछ अच्छा है तो भाई अच्छा लगेगा ही, इसमें कौन सी बड़ी बात है, हा? सारी परिस्थितियां अच्छी हैं तो आपका कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा। लेकिन बुरी परिस्थितियों में जब आपका पराजय हो जाए, पराजय का सामना करना पड़े, अपयश का सामना करना पड़े, अपमान का सामना करना पड़े, धन हानि का सामना करना पड़े, और उस अवस्था में भी आपका विश्वास बना रहे, उस अवस्था में भी आपका संकल्प बना रहे, तो तो समझिए कि आपके अंदर मनोबल है, आत्मबल है। नहीं तो अच्छी परिस्थिति में तो प्रत्येक व्यक्ति अच्छा महसूस करता है। जब विजय पताका लहराता है तो हर कोई कॉन्फिडेंस में आ जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जब जीवन में दुर्दशा हो, जब जीवन में नकारात्मक परिस्थितियों का सामना करना पड़े, तो भी तुम शुभ कर्मा बने रहो, तो भी तुम भले कर्मों में लगे रहो, तभी तुम वीर हो।
तभी तुम्हारी वीरता सिद्ध होती है। ठीक है, वही व्यक्ति वीर है, अन्यथा हम किसको ऐसे, किसी के पास बहुत सारी सुविधाएं हैं तो वो वीर बन गया तो क्या वीर बन गया, लेकिन नकारात्मक परिस्थितियों में संघर्ष करने का सामर्थ्य है, अपने मनोबल को बनाए रखने का सामर्थ्य है, कर्म की निरंतरता को बनाए रखने का सामर्थ्य है। निरंतर कर्म करते रहो, जिस कर्म को करने के लिए तुमने संकल्प लिया है वो कर्म निरंतर ही करते रहो, कर्म निरंतर ही चलाते रहो, तो निश्चय ही आप मनोबली बने रहेंगे, आत्मबली बने रहेंगे और दूसरों के लिए प्रेरणा बन पाएंगे, प्रेरणा के स्रोत बन पाएंगे आप दूसरों के लिए। तो यही प्रयास हमें करना चाहिए और यही शिक्षा भगवान राम के वनवास से हमें प्राप्त में होती है। तो हमारा दृष्टिकोण कैसा होना चाहिए, हमारी सोच कैसी होनी चाहिए, जीवन में दुख आए, कष्ट आए, वनवास जैसी स्थिति आ जाए तो क्या हमें दृष्टिकोण रखना चाहिए और किस प्रकार से शुभ कर्मों को उस अवस्था में भी यथासंभव जो भी शुभ कर्म है वो हमें करते ही रहना चाहिए। कर्म का त्याग नहीं करना चाहिए, निरंतरता बना के ही रखना चाहिए। अपने आप परिस्थितियां बदल जाएंगी, जंगल में ही मंगल होना शुरू हो जाएगा, परिस्थितियां श्रेष्ठ होने लगेंगी। ठीक है, तो ये हमें समझने की आवश्यकता है। अंततः हो ही जाएंगी। भगवान राम ने तो चौदह वर्षों तक कष्ट ही भोगा, अंतिम वर्षों में तो और अधिक कष्ट भोगा। अंतिम वर्ष में सीता जी का भी हरण हुआ, कई समस्याएं सामने आई। ठीक है, तो इस प्रकार से देखने में सारी बातें आती हैं। तो सीखने की और समझने की एक प्रेरणादायी चरित्र है श्री रामचंद्र जी का। प्रत्येक मनुष्य को जीवन जीना सिखाता है। राम वनवास गए, ये कोई कथा ही नहीं है, लेकिन अगर उस पर हम सकारात्मक रूप से मनन चिंतन करेंगे, अगर हम उस पर सही से सोचेंगे उसके बारे में, तो समझ में आएगा कि एक हमें जीवन जीने का तरीका ही रामचंद्र जी अपनी लीला से सिखाते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कल फिर रामचरितमानस के विषयों को आगे लेते हुए हम चलेंगे और सुनेंगे, समझेंगे। दशरथ पटेल जी, बहुत अभिनंदन है आपका। जय श्री राम। संत कुमार भाटी जी, विक्रम सिंह जी, अवनी प्रधान जी, यश सेठ जी, राजू पाल जी, अशोक श्रीवस, कैलाश बड़े, सोमू, माधुरी कोले, माधुरी को कैलाश बड़े, बिस लाल बहादुर सिंह जी, विनोद सूद, राम निवास मीना, भरत छबलानी, चितरंजन बरुआ, रमेश पेशवानी, विष्णु चंद्र मौर्य, जलाराम रायका, स्मिता सावंत, राम लखन राजपूत, रतन सिंह जी, जगत नारायण जी, उषा श्रीवास्तव जी, गौरव जी, सतीश जी, रूपलाल विश्वकर्मा जी, पिंटू वासवा जी, नवज्योतिनाथ, बिंदेश्वरी मिश्रा, बलवंत सिंह गोहिल, बीकू कुचाड़िया, मनीष जाधव, Poonam Singla, Rachna R K, Yogendra Pandit, Gambhir Shah, A K Tyagi, S K Minhas, Kashinath, Savita Nayak, Vijay Yadav, Pankaj Soni, Kashinath, Amita Panda, Govind Prasad Neema, Ram Singh Kashyap, Ujjwal Chhetri, Dayanand ji, बहुत अभिनंदन है सभी का। Best friends Ravishankar Chauhan, Karan Pasi, Mithilesh Singh, Sandeep Mishra, Ganesh Pawar, Utkarsh Tiwari ji, Jaya Vishwakarma ji, सबको बहुत बहुत अभिनंदन है। आप जुड़े रहें, बने रहें और इसका लाभ उठाते रहें। ठीक है, कल फिर मिलते हैं नौ बजे लाइव चर्चा में राम कथा के, रामचरितमानस के दूसरे प्रसंगों को लेकर, दूसरे विषयों को लेकर हम चर्चा करेंगे और चीजों को समझने का प्रयास करेंगे। बहुत सारी परिस्थितियां अभी आने वाली हैं जो हमें शिक्षा देती हैं। कई बातें हैं जो अभी हैं इस राम कथा में और रामचरितमानस में भी हैं। कई ऐसी चौपाइयां हैं, कई ऐसे प्रसंग हैं, उन पर हम चिंतन करेंगे। हाँ, अयोध्या कांड इस तरह से समाप्त होता है। अयोध्या कांड के बाद आरण्य कांड शुरू हो जाता है। तो कल से आरण्य कांड पर ही चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे। आप जुड़े रहे। फिर आरण्य कांड होगा, फिर सुंदर कांड, इस तरह से किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड, इस तरह से चलेगा, आगे बढ़ेगा विषय। इसमें कई प्रसंग आएंगे। जटायु प्रसंग है, सबरी प्रसंग है, सीता जी का हरण है, सुतीक्ष्ण से मिलना है भगवान श्री रामचंद्र जी का, और शूर्पणखा का सौंदर्य है। फिर कई प्रसंग ऐसे हैं। फिर उत्तरकांड अपने आप में बहुत सारी शिक्षाओं से भरा हुआ है, सुंदरकांड बहुत सारी शिक्षाओं से भरा हुआ है। तो सब पर चर्चाएं आगे होती रहेंगी। उनकी कथाएं और चौपाइयों के माध्यम से भी हम बहुत सारी बातें समझेंगे। बहुत बहुत आभार आप सभी का। जुड़े रहें, बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। आगे बढ़ते हैं, कल फिर मिलते हैं नौ बजे लाइव चर्चा में।